आप देख रहे हैं यह वीडियो 7 चक्रास के उपर अगर आप जानना चाहते हैं कि चक्रास क्या है और किस तरह से वो काम करते हैं तो जरूर इस वीडियो को पूरा पूरा देखें बहुत सारा इस वीडियो मैं देने वाली हूँ तो स्टेट यून और मेरी चैनल से सब्सक्राइब रहें ताकि आप यही सारे वीडियो पाते रहें हर वक्त में एक स्टेटेश ठाट ईसने में अमसरो फ्रीडियो कूरा क्रणा आप यह थता संफेट आते रहें हमली Edna चक्रा का मीनिंग ही यही है कि वो घूमते रहता है और यह चक्रा जितना अच्छी दरहों से गूमता है उतनी अच्छी दरहों से आपकी लाइफ बैलन्स रहती है Okay, so yes, हम यह देखने वाले हैं आज यह हम seven चक्रा जो दिये गए हैं उन सारे साथ चक्रों के बारे में हम बात करने वाले हैं और यही साथ चक्रा जैसे बैलन्स रहते हैं जब बैलन्स रहते हैं और अच्छी दरहों से बैलन्स तरीके से जब गूमते रहते हैं तब आपकी लाइफ बैलन्स होती है Right, वो हम देखेंगे कैसे तो अब सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगी अगर आप कोई information note down करना चाहे pen और paper लाना चाहे तो ज़रूर कर लीजिए विडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा information लेकर आ रहा है तो सबसे पहले कई बार लोग सवाल पूछते हैं कि क्या चक्र सच में होते हैं अब यूनो हम इंडिया में रहकर ये सवाल नहीं पूछ सकते just because ये हमारी संस्कृत है जहां से ये चक्र का knowledge पूरी दुनिया में गया है तो इसलिए इंडियन लोगों को हक नहीं है आपके रग रग में ये चीज होनी चाहिए कि हाँ साथ चक्र है पता नहीं है कोई बात नहीं लेकिन साथ चक्र होते हैं अब साथ चक्र क्या है आपके अंदर की जो चक्र है वो क्या है यो चक्र जो है वो साथ चक्र जैसे हैं मतलब वील जैसे हैं पहिये जैसे हैं कि जो हमेशा गूमते रहते हैं हर एक चक्र अलग-अलग लेवल की एनरजी के साथ गूमता है और जब वो सारे चक्र अपनी तरह स यूमने चाहिए, जिस स्पीड से वो घूमने चाहिए, उतनी स्पीड और ehr frequency से जब गूमते है तब जाकर आपकहा जाता है कि आपके य लाइफ भी भी बैलनस होगी अब येस आपको जानना होगा कि कि आपकी लाइट में अगर कीसी इतरह का in balance है तो कौन सा चक्रा responsible है तो ये देखते रहें अब सबसे पहले चक्रा की साथ हम deal करने वाले हैं ये नो हम चक्रा की साथ आगे बढ़ें उससे पहले आप देख लीजे कि कुछ इस तरह से चक्रा जो भी आपके शरीर में है चक्रा नहीं चक्रा चक्रा जो भी आपके शरीर में है वो इस तरह के रंग से बने हुए हैं हरे चक्रा अलग रंग की एनर्जी से एनर्जी आपकी लेकर आता है और इसलिए लाइफ में हरे एक तरह का रंग होना चाहिए इसके अलावा अब सबसे पहला चक्र हम देखते हैं अब ये नो मैंने English नाम भी साथ में डाले हुए हैं ताकि समझने में आसानी हो जाए मैं actually मेरे हिसाब से आपको संस्कृत नाम याद होने चाहिए बिकरस आप इंडुस्तानी है आप इंडियन है येस अगर आप इंडियन नहीं है फिर भी आने चाहिए बिकरस ये लो संस्कृत के जो नाम है उसके काफी सारा मीनिंग चुपा हुआ है ये लो चक्र के जो सबी जो नाम है उसके मीनिंग में ही काफी वजन है ये लो English के जो नाम दिये गए है वो हमें चक्र कहां पे स्थित है और उसे क्यों उस तरह से बुलाया जाता है वो हम समझे उस तरह से उसके नाम दिये गए है जहां पे संस्कृत के जो नाम दिये गए है वो कुछ उस तरह से नहीं चक्र के जो चक्र का जो मीनिंग होता है प्लास चक्र का जो मतलब होता है उसके आधार पर चक्र के नाम दिये गए है संस्कृत में लिए मैं चाहूँगी कि आप संस्कृत नाम याद करते जाएं चम्स्कृत नाम भी तेखते जाएं राइट कुई सबते पहला चक्र है मूल आधार चक्रा अब मूल आधार चक्रा है रेड कलर का लाल रंग ब्राइट एंड रेड कलर जब यह चक्रा काफी बैलंस रहता है जब यह चक्रा अच्छी दरहों से बैलंस रहता है तब आपकी लाइफ में क्या होता है तो यह आपकी लाइफ मतलब यह जो चक्रा है इस इक चीजे चाहिए, रायट, पैसे चाहिए, बहुत इक चीजे चाहिए, तो यह सारी चीजे बहुत ही अच्छी तरह को सब्सक्राइबेस्द hmos Sexajid numerus अगे अब देखते हैं दूसरा चक्रा ये चक्रा हम नीचे से उपर शुरुआत करते जा रहे हैं विकस् चक्रा नीचे से उपर ही होते हैं beds रहे इस लिए हम इस तरह से इसके साथ डील करेंगे, दूसरा है स्वाधिष्ठान चक्र, स्वाधिष्ठान चक्र का मतलब अपना अधिष्ठान, आपके इस तरह से आप स्वा का अधिष्ठान, आपके इस तरह से दुनिया को लेते हैं, ओके, देखेंगे वो क्या है, कुछ थोड़ी ही देर में, अब यह जो चक्रा है, यह औरंज कलर का, नारंगी रंग का यह चक्रा है, और इसे इंगलिश में सेक्रल चक्रा कहा जाता है, क्यों? बिकरस सेक्रल एरिया में आया है, इस लिए, अब यह चक्रा ओरंज है, और यह दूसरा है, इसकी अलग अलग अमाउंट की पैटल्स है, अब आपके लिए पेन और प्लेजर, आप दुनिया में दर्द, दुख और सुख किस तरह से आप लेते हैं, वो इस चक्रा के ऊपर से निरधारित होता है, अब किसी इंसान को आप देखेंगे कि चाहे कुछ भी हो जाए, यूनों हमेशा खुश रहते हैं, तो उनका स्वाधिश् बहुत ही ज्यादा बैलन्स रहता है, इसलिए उनको आसपास जो भी होता है, इतनी ज्यादा कुछ पड़ी नहीं है, वो बस अपने आप में खुश ही रहते हैं, अपने आप में मस्त रहते हैं, तो ये चक्रा आपके लिए डिसाइड करता है, दुख और सुख किस तरह से आप उसको लेते हैं, जब ये बैलन्स होता है, तब आप हमेशा प्लेजर, मतलब जो सुख जो है, आपकी मनो कामना हमेशा रहेगी कि हाँ, मुझे ये मिलना चाहिए, मुझे ये अच्छी चीज है, वो खानी है, मुझे यहाँ पर घूमने जाना है, जो भी प्लेजर वाल ये नाभी के आसपास वो स्थित है, और नाभी का जो चक्र है, ये नाभी जो है, उसके आसपास 72,000 नाडिया आई हुई है, और जिसकी वज़ए से वो सूर्य की तरह देखता है, इसलिए उसे सोलर प्लेक्सिस कहा जाता है, लेकिन यहाँ नाभी के पास एक सूर्य भी होत जब भी आपकी life काफी balanced रहती है, ये chakra अच्छी frequency से और अच्छी दरहों 세 गूलते रहता है, regularly तब आपकी life, you know, तब आपका ये chakra balanced रहेगा, और आपकी life में, जब भी ये chakra आता है, you know, तो ये chakra है, कि जो आपको जब भी अपकी लाइफ में जब भी इस चक्रा की बात हो रही है जब भी ये चक्रा बालंस होता है तब आपके लिए powerful feel करना और control कि यूदू आपको लगईगा कि हाँ मेरी life मेरे control में है मेरा power इस दुनिया में है, मतलब अगर आप कुछ भी करते हैं, तो येञ वो चीज बाहर दुनिया में recognize होती है, बाहर की दुनिया में वो चीज और रेकिगनाइस किया जाता है, and then उसके बाद है अनाहद चक्रा, मतलब हाट चक्रा, अब हाट चक्रा भले कहा गया है लेकिन अनाहत चक्रा जो है वो आपके चेस्ट के सेंटर में है अब हाट चक्रा क्यों है विकास हाट के काफी नजदीक है तो येश अनाहत चक्रा क्या करता है वो हम देखते हैं अब यह जो चक्रा है वो green color का अच्छा bright green color से बना हुआ है यह यह च्रा और इस चक्रust का क्या अिनिंग होता है तो यह आपको giving and receiving love आपको प्यार देने में और प्यार एकसेक्ट करने में मदद करता है ये चक्रा, तो ये चक्रा अगर आपका बैलंस्ट है, तो आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा, किसी को प्यार करना, या फिर किसी का प्यार एकसेक्ट करना, किसी को माफी देना, या फिर कोई जो माफी जैसे हम फ्रोल्ड शगरा ऑगेन जैसे मैं ने आपर इंगल्डिश को सबसें सर्फ पाते हैं क्ने साच रहां पर फ्रो चेंट किस रहा टो चे 178 उकर यह पर कि प्रिकराल के अर्थ इसके मुझा से प्ली it यहां पर किस नहीं कर deix रहे पता है अब विशुद्धि चक्रा जो है वो ब्लू इश कलर का चक्रा है ब्लू कलर का चक्रा कि जो आपके गले में स्थित है और यह जो चक्रा है जैसे ही बैलेंस रहता है तो आपकी लाइफ में क्या बैलेंस रहता है आपके लिए सेल्फ एस्टीम मतलब स्वाबीमान आत्मसम्मान आपका जो आत्मसम वो बहुत ही ज्यादा अच्छे लेवल पर होगा और आपके लिए communication वारता लाप करना बहुत आसान होगा जो आप बोलना चाहते हैं वो सामने वाला इंसान आसानी से समझ पाएगा जो सामने वाला इंसान बोलता है वो आप आसानी से समझ पाएंगे जब आपका विशुद्धी चक्रा बैलेंस रहेगा इसके अलावा आपके अंदर की सच्चाई आप अपनी सच्चाई आप जो कहना चाहते हैं वो आप आसानी से सामने वाले इंसान को कह पाएंगे और अपके विशुद्धी चक्रा का इंपोर्टंस अब देखते हैं कि आगना चक्रा मतलब थर्ड आई इसका क्या मीनिंग होता है यह आगना चक्रा का मीनिंग है कि सबसे पहले देखते हैं इसकी दो पेटल्स है और यह थोड़ा सा पर्प्लिश-कलर्ड का है अब काफी स अगर आपने देखे होंगे, तो आपने शायद पाया होगा कि कई जगह पे साथो साथ चक्र के अलग कलर बताये गए हैं, आगना चक्र का ब्ल्यू, डाक ब्ल्यू, मतलब के इंडिगो कलर, और नीला रंग, और क्राउन चक्र का पॉपलिश कलर, मतलब के जामली रंग, इस इस गुजराती वर्ड, मतलब पॉपल कलर बताया गया है, लेकिन कई और इमेज़ में आपने देखा होगा कि थर्ड आई का कलर पॉपल है, और क्राउन चक्रा का कलर वाइट है, ऐसा क्यों? मतलब यह जस अलग अलग ऐसे बाते हैं, इसमें से कोई सही नहीं है, कोई गलत नहीं है, कुछ लोग मानते हैं कि यह इस तरह से चक्रा का असूसियेशन है, कुछ लोग मानते हैं कि चक्रा इस तरह से स्थित है, दोनों सही है, अब यूशली मैं जो फॉलो करती हूं हमारे शास्त्रों में जो लिखा गया है, वो सातों चक्रा के अलग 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 रंग होती है जैसे जानी वाली पिनला जिसे हम कहते हैं तो तब वो उसके अलग-अलग रंग बनते हैं तो यूजली मैं ने इसी तरह से इसमें एक्सक्रें किया है, इस वीडियो में तो आशारती हो कि आप समझेंगे और अब आगना चक्रे से क्या होता है आगना चक्रे अगर आपने अपनी कुंडलीनी शक्ति को जागरत किया है और उस शक्ति के द्वारा अपने हर एक चक्रा को ओपन किया है मतलब खोला है तो इसका इस्तमाल आप कुछ इस तरह से कर सकते हैं कि जो यहां पर इस स्क्रीम पर बताया गया है कि आपकी चक्र आपको आगना चाहते हैं के दौरा है। इसके दौरा आप ग्वार आगjak शाहते हैं कर बतुछां शुनौ को आप शुन कीक्या है बार को यह विर देनल है, लूना चाहिए लेकिन छोड़ी जब पार अन्दर पर अप्शया है यह तक शक्ति है कुंडली नी इसके द्वारा अगर आपने इसक खोला है तो जितना ज्यादा पावर उतनी ज्यादा आपके उपर इसके अलावा रिमोट व्यूइंग मतलब दीरगदरश्टी पाना दीरगदरश्टी मतलब भविश्य में होने वाली चीज़े देख पाना फिर इस चक्रे के द्वारा आप असलियत में यहां पर बैठे बैठे आप किसी और जगह पर क्या हो रहा है कोई और गरह पर क्या हो तो यही शक्ति के द्वारा हमारे इंडिया के जो संत महात्मा जो थे हज़ारों साल पहले उन्होंने जाना कि सूरिय में कुछ इस तरह से होता है सैटन कुछ इस तरह से होता है बुद्ध गरह सबसे नस्दीक का है सूरिय से तो यह सारी तब उस समाई पर कोई एतने ज्यादा perfect calculations हजारों साल पहले भी कर सकता था और अब भी कर सकता है, तो यास, वो सारा, बतलब हमने सारा ढूमडा है ग्रहों के बारे में, हमारे प्राचिन संथ महात्मा उन्हों हमारे प्राचिन काल के संथ महात्मा उन्होंने इसी माध्यम के दौरा, आगना चक्रे के द्वारा ही सारा knowledge हासल किया था काफी बार लोग पूछते हैं कि यार हमारे संत महात्मा में ऐसे क्या पावस थे तो ये पावस थे और इसके अलावा अब सहस्त्रार चक्रा सहस्त्रार चक्रा के लिए English word है crown चक्रा क्यों crown चक्रा बिकोज आपके crown एरिया में crown कहाँ पे पहनते हैं मुगट कहाँ पे पहनते हैं सिर के उपर तो crown यहाँ पे स्थित है इसलिए उसका नाम crown चक्रा है लेकिन हमारे संस्कृत में इसे सहस्त्रार चक्रा बताया गया है सहस्त्रार चक्र क्यों कि इस चक्र में सहस्त्रा दल का कमल है सहस्त्रा पंखुडियों वाला कमल है इसलिए इसका नाम सहस्त्रार चक्र है और यह जो चक्र है वो किस तरह से आपकी life balance कर सकता है यह जो चक्र है it is responsible for connection with the divine मतलब आपका भगवान के साथ का जो connection है आप किस तरह से भगवान के साथ परमात्मा के साथ इश्वर के साथ अल्ला गॉड जीजस जो भी है आप जिस भी भगवान में believe करते हैं जिस भी religion को प्यों follow नहीं करते लेकिन यह जो है वो आपको उस divine से connect होने में मदद करता है और इसलिए कई बार हम जब आप कुंडलीनी शक्ती को जागरत करते हैं और उसके द्वारा सथी चक्रा को open करते हैं चक्रा को balance करना और चक्रा को कुंडलीनी द्वारा open करना यह दोनों अलग अलग बाते होती हैं और यह जो हम करने वाले हैं, यहाँ पे हम चक्रा ओपन होने की बात कर रहे हैं, तो बच्चपन में शायद बच्चों को सिखाया जाता है भगवान क्या है, उनको रिस्पेक्ट करना चाहिए, उनको प्रेयर करना चाहिए, तो यह सारी जानकारी होती है, जो भगवान के क्या है, क्या नहीं, लेकिन जब भी आपकी कुंदलीनी शक्ति के द्वारा यह सहस्त्रार चक्रा खोलने की बात होती है, उसके बात आप भगवान को, भगवान, अल्ला, जीजस, यहाँ पे हम डिवाइन को जानते हैं, आपको पता है कि गौड क्या है, डिवाइन क्या है, तो ये हैं सहस्त्रार चक्रा के बारे में इंफर्मेशन, और थांक ये सो मच फर वाचिंग, अगर आप चाहते हैं कि आपके साथों चक्रा बालंस्ट रहे तो चक्रा बालंसिंग के लिए एक मेडिटेशन अवेलिबल है, उसको खरीदने के लिए लिंक नीचे डिस्रिप् जैसे मैं ने बता कि कुछ चक्रा हमेशा बालंस रहते हैं तो फो आप जान सते हैं उस पैकेज। चक्रा बालंस का पैकेज Elena's बोक्स में उसके लिंक डाल दी जाएगी तकि आप वहां से वो ओर्डर कर से कि येस वो भी चार्जिबल है और येस कि आपको बहुत बहुत शुक्रिया आपने ये वीडियो देखा आपके लिए बहुत जादा इंफरमेशन था आपके जो भी कॉमेंट्स है नीचे कॉमेंट बॉक्स में तकि मैं आपको जवाब दे पाऊं सो थाएग्यू सो मुछ ऑच वाच नहीं तकि ये वेग विद अब झाल झाल